आदमी मर गया तो आपका पैसा सद गया न बच्चा बच्चा मर गया कौन देगा पैसा ठीक है खुद-कुसी करण क्यों आप इतना मजबूर क्यों कर दी ये ज़े करण कुद-कुसी कर लिया आदमी अब समझे कहीं ने कहीं इस घर की बेटी है जिनके पिता जो है इस दुनिया में नहीं है मा जो है इस दुनिया में नहीं है भाई जो है इस दुनिया में नहीं है अभी रोने से क्या फायदा अभी हम भी रोते हैं थम भी नाटक कर रहे हैं ठीक है इस बक्तम बिहार के समस्तिपूर के बिद्यपति नगर के मउगाउं में हैं जहां पर आपको बता दे कि एक ही परिवार के पांच लोगों ने खुदखुसी कर लिए और कहीं ने कहीं इसका कारण बताया जा रहा है कि गरीबी के कारण उन पे कर्ज था जिसके कारण वो समझे कि यहां पर जाती है जन गंणा के लिए क्रोर रूपे खर्च किये जा रहे हैं लेकिन गरीबी के कारण अगर किसी की जान चली जाती है तो बिहार के लिए कितनी सर्म की बात है कुछ आसपास के रहने वाले हैं क्या है क्यों मतलब बोलो गए हत्या लगता है आपको चलाते थे तो आस-पास में जितने भी जो घर है किसी घर में आवाज नहीं तो आया होगा हमारी धूरी में घर है जो सामने में घर नहीं है उनका जो सामने में होगा वही न बताएंगे कि भैड क्या बात है आप लोगों कारण भी लग रहा है कि गरीबी के कारण हुआ है गरीबी के कारण हुआ है टोटल परिवार में आपको बता दे कि साथ लोग थे जिसमें से पांच लोगों ने खुद खुशी कर लिया अच्छा आप कौन लगते इस घर के बेटी हुआ अच्छा ये बताए कि घटना मतलब कैसे हुआ और उस समय आप कहां थे अपने सुसराल में थे कैसे हुआ यह तो नहीं पता है पर क्यूं हुआ यह पता है यह सब जो इतना डिप्रेशन दे रहा था उसके कारण हुआ है कौन लोग है जो आपके मतलब माता पीदा को डिप्रेशन दे रहे थे वह है एक मन मुझा उनसे थोड़ा पैसा का है बात तिन लाख रुपया का इसलिए अच्छा यानि कि यह गरीबी के कारण और कर्ज था जिसके कारण यह लोग खुद खुशी किये हैं यह नहीं कि यह डैट है अच्छा मौत किया गया है उसका ठीक है यानि कि आप लोगा कहना अच्छा आप लोग साथ दे रहे हैं लेकिन कई लोग का यह भी करना है कि कर्ज के कारण यह लोग खुद खुशी किया हलाकि आप लोग का कहना है कि यह किसी के द्वार खुशी कराइगा आदमी मर गया तो आपका पैसा सद गया नो बच्चा बच्चा मर गया कौन देगा पैसा अब समझे कहीं न कहीं इस घर की बेटी है जिनके पीता जो है इस दुनिया में नहीं है मा जो है इस दुनिया में नहीं है भाई जो है इस दुनिया में नहीं है अच्छा ये बताईए कि आपको जो कारण लगता है कर्ज का तो अब ही जो है यहाँ पर तमाम नेतामन्ति लोग पहुँच रहे हैं साइध अगर उससे पहले ये लोग पहुँच के आपके घर पे मलत करते अब आके कोई फैदा नहीं है तब आते तो कुछ हो भी जाता तब आते तो आपको आना परता नहीं मुझे और वो लोग सुरख्षित रहते लेकिन आप लोग ध्यान नहीं देते थे कोई नहीं ध्यान देता था अप क्या कोई नहीं उनका खुद बढ़ावाई ध्यान नहीं देता था अभी रोणने से क्या फायदा अभी हम भी रोते हैं थम भी नाटक कर रहे हैं ठीक है अभी दुनिया को अलबीदा कह गए और वो भी करण कितनी सर्म की बात है बिहार के लिए आप क्या कहेंगे कि गरीबी के कारण मतलब यह लोग खुदखूशी किये हैं यह पूरा मतलब कारण नहीं है अब कारण जो भी हो देखाए रिपोर्ट आता है अब इस दुनिया में नहीं है यहीं वो कमरा है जिसमें पांच लोग का जो सव है वो फंदे से लटका हुआ पाया गया था अब समझे बिहार के लिए कितनी सर्म की बात है कि गरीबी के कारण करण यह लोग जो है वो खुश-खुशी किये हैं हलाकि यहां के घर के लोग का कुछ और कहना है कि मतलब आसपास के लोगों से करण था पतना एक कारण क्या है इसकी जो पूलिस यहां की वो मामले की कर रही है देखना है होगा कि आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है